हेलो बच्चों, आज हम active passive का पार्ट थ्री सीखेंगे। हम पहले भी PRESENT Indefinite और PRESENT Continuous के एक्टिव सेंटेंसेस को पैसिव वॉइस में कैसे चेंज करते हैं सीख चुके हैं। आज हम PRESENT PERFECT टेंस में अगर हमको सेंटेंस मिलेगा तो उसको पैसिव वॉइस में कैसे चेंज करना है ये सीखेंगे। So we start. They have done their work. ठीक है, ये एक्टिव वॉइस का सेंटेंस है। रूल आप लोग को बाद में खुद ही समझ में आ जाएगा। They have done their work, वे अपना काम कर चुके हैं। कौन अपना काम कर चुके हैं? सब्जेक्ट। हमको इसमें सब ये बहुत ध्यान रखना है कि हम सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वर्ब सही से निकालें। ठीक है, दे सब्जेक्ट हो गया, हैव लिंकिंग वर्ब है। ठीक है, वे कर चुके हैं। ठीक है, उन्होंने कर करा, ये मेन वर्ब है। क्या? अपना काम। क्या करके हमने ऑब्जेक्ट निकालते हैं। ठीक है, तो अब ये जो ऑब्जेक्ट है हमारा, ये सब्जेक्ट बन जाएगा, देयर वर्क। ठीक है, अब उनका काम सिंगुलर है, वर्क है तो हैज। ठीक है, फिर हैज के तुरंत बाद हमको बीन रखना है इसमें, बीन और third form of the verb हमेशा आती है पैसिव वॉइस बनाते समय, तो डन का डन ही रहेगा। इसमें सबसे अच्छी बात ये होती है कि third form of the verb sentence में लिखी होती है, तो हमको सोचना नहीं होता है कि third form of the verb क्या है इसका। ठीक है, तो PRESENT PERFECT टेंस की ये बहुत अच्छी बात होती है कि क्योंकि हैज हैव हैड के बाद हमेशा थर्ड फॉर्म ही verb, third form of the verb ही लिखी होती है, तो हमको ढूंढना नहीं पड़ता। हैज बीन डन, अब ये सब्जेक्ट है दे, तो इससे पहले हम बाई लगाएंगे। अब इसका दे का दे, दियर, देम होता है, और हम तीसरा वाला प्रोनाउन, प्रोनाउन को थर्ड वाला रखते हैं, तो यहाँ पर बाय देम हो जाएगा। ठीक है, their work has been done by them. ठीक है, पहले था कि वे अपना काम कर चुके हैं, और अब यह है कि वे उनका काम उनके द्वारा किया जा चुका है। ठीक है, next sentence, she has taken a cup of tea, वे एक कप चाय ले चुकी है या फिर पी चुकी है। ठीक है, तो कौन एक कप चाय ले चुकी है? वह, शी, ये हमारा सब्जेक्ट है, हैज हमारा लिंकिंग वर्ब है, और वो क्या काम किया उसने? लेने का काम किया। ठीक है, तो ये मेन वर्ब है क्या? अ कप ऑफ टी, एक कप चाय, ये पूरा हमारा ऑब्जेक्ट है। ठीक है, अब अ कप ऑफ टी हमारा जो है ऑब्जेक्ट जो है ये सब्जेक्ट बन जाएगा, अ कप ऑफ टी। ठीक है, a cup of tea singular है, हमको पता चल रहा है, तो हैज, अगर प्लूरल होता तो हैव रखते। A cup of tea has के बाद हमको बीन रखना है और थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब, फिर वर्ब मेन रखना है, और third form of the verb लिखा ही है हुआ ऑलरेडी यहाँ पर, टेकन। अब शी को हमको इससे पहले बाई लगाना है और she she pronoun है तो शी का शी हर हर होता है। तो इसका थर्ड वाला, हर। प्रोनाउन हम थर्ड वाले में चेंज कर देते हैं। ठीक है? A cup of tea has been taken by her see the next sentence you have served them ठीक है? तुमने उनकी सेवा की है। ठीक है? तो किसने उनकी उनकी सेवा की है? तुमने। You subject have linking verb served सेवा की है। मेन वर्ब किनकी? उनकी। अब यहाँ पर देखिए किनकी। अब कोई, अब हम क्या तो कह नहीं सकते ना कि तुमने क्या किया है है ना? तो यहाँ पर तो you have serve them तुमने उनकी सेवा की है। तो उनकी को के लिए हम ऑब्जेक्ट निकालने के लिए पूछेंगे किनकी तो आएगा उत्तर उनकी। तो ज़रूरी नहीं है क्या निकाल के ऑब्जेक्ट निकाला जाए। कोई जगह होती तो कहाँ भी, कहाँ करके पूछा जाता, है ना? You have serve them तो अब इस, ये प्रोनाउन है तो इसका हम सब्जेक्ट बनाते समय दे का लिखेंगे। दे, ठीक है? ये भी देखिए, ये नया सेंटेंस है अभी तक जितने सीखा। देम का दे there them होता है, हम पहले भी पढ़ चुके हैं तो इसका हम फ़र्स्ट वाला लिखेंगे तब। दे, अब they I you we they plural माना जाता है, हम पहले भी पढ़ चुके हैं I you we they plural होता है तो दे के संग हैव लगाएँगे। They have been third form of the verb already यहाँ पर लिखी हुई है, क्योंकि हैज़ have had के बाद हमेशा third form of the verb होती है। They have been served अब इससे पहले हम बाय लगाएँगे और यू का you your you होता है तीनों तो हम नीचे यू का यू ही रखेंगे क्योंकि you your you होता है। थर्ड वाला ये रख दिया, ठीक है। सी द नेक्स्ट अब देखिए he has not drunk milk वह दूध नहीं पी चुका है, ठीक है, ये एक्टिव वॉइस है। तो कौन दूध नहीं पी चुका है? वह। सब्जेक्ट हैज़ लिंकिंग वर्ब है नॉट ड्रंक है ना? ड्रंक जो है हमारा वर्ब है नॉट ड्रंक नहीं पिया उसने। क्या? मिल्क ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट जो है हमारा सब्जेक्ट बनेगा मिल्क ठीक है, अब मिल्क के लिए सिंगुलर ही माना जाता है तो हैज़ आएगा, है ना? और हम चूंकि ये Negative का सेंटेंस है तो हमें हैज़ के तुरंत बाद नॉट रखना है। कोई भी लिंकिंग वर्ब तो, तो पहला उसके बाद नॉट रख देते और फिर बीन लगाएँगे। Milk has not been third form of the verb ऊपर ही लिखी हुई है क्योंकि परफेक्ट टेंस है has not been drunk by अब ही का तीनों क्या होते हैं? ही हिज हिम तो हम तीसरा वाला रखेंगे हिम ये सब आपको पता होना चाहिए कि प्रोनाउन के तीनों वो क्या होंगे। He his him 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 रखेंगे। Next have they won the match अब ये देखिए Interrogative सेंटेंस है। Have they won the match क्या वे मैच जीत चुके हैं?
तो ये लिंकिंग वर्ब सबसे पहले आया हुआ क्योंकि ये Interrogative सेंटेंस है। तो सब्जेक्ट क्या है? दे, ठीक है, ये लिंकिंग वर्ब है। वन जीत चुके हैं, ठीक है, ये मेन वर्ब है। क्या? द मैच, ठीक है, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो अब हमको चूंकि Interrogative सेंटेंस है तो Interrogative का Interrogative में ही जवाब देना है। तो लेकिन अब हम इसका लिंकिंग वर्ब आपको बाद में रखने के लिए कहेंगे, पहले हम ये रखेंगे द ऑब्जेक्ट को जो सब्जेक्ट बनाना है, तो द मैच, ठीक है, मैच। अब हमको ये मालूम है कि सिंगुलर है तो यहाँ पर हम हैज रखेंगे। अब ये वाले हमें लिंकिंग वर्ब से कोई मतलब नहीं है, ये तो हैव के संग दे प्लूरल था इसलिए हैव था, लेकिन अब हमारा जो नया सब्जेक्ट बन के आया है वो सिंगुलर में है, तो हम यहाँ पर हैज रखेंगे और ये पहला कैपिटल रखेंगे, है ना, क्योंकि पहला शब्द इंग्लिश में बड़े अक्षर से शुरू करते हैं। तो हैज द मैच, ठीक है, हैज द मैच, फिर बीन रखेंगे, has the match been, third form of the verb won, फिर दे सब्जेक्ट है, इससे पहले बाय लगाएंगे और दे का हम पहले पढ़ चुके, दे देयर देम, तो देम थर्ड वाला रखेंगे, and question mark in the end. See one more sentence, अगर आपको Interrogative और Negative साथ में सेंटेंस मिले, has he not written this letter, क्या वो पत्र नहीं लिख चुका है, ठीक है, तभी हमको घबराना नहीं है। अभी तो देखिए ये तो लिंकिंग वर्ब है, हमको मालूम है कौन पत्र नहीं लिख चुका है, वह, तो ही सब्जेक्ट है, है not written verb, main verb क्या, दिस लेटर, तो ये ऑब्जेक्ट है। तो अब दिस लेटर जो है हमको यहाँ से पता चल रहा है सिंगुलर है, ठीक है, दिस लेटर, एक लेटर की बात हो रही है ना, तो इससे पहले हम हैज ही रखेंगे क्योंकि ये जो हमारा नया सब्जेक्ट आने वाला है वो सिंगुलर है, तो हैज। अगर यहाँ प्लूरल होता तो हम यहाँ पर हैव रखते, हैज दिस लेटर, फिर एक सिंगुलर एक लिंकिंग वर्ब का एक पार्ट हो चुका है तो तुरंत बाद नॉट रखेंगे क्योंकि इसको हमको नॉट में ही जवाब देना है और Interrogative में भी देना है। हैज दिस लेटर नॉट, फिर बीन रखेंगे, been third form of the verb ऊपर लिखी ही रहती है इसमें, रिटन, फिर ही से पहले हमें बाय लगाना है और ही हिज हिम तो थर्ड वाला, ठीक है, and the question mark in the end. This is the way that we do passive voice. So go through with this video. मैंने सारे तरह के आपको सिखाने की कोशिश की है और try to get it. Thank you.